किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान कितनी हीट इवॉल्व होती है या एब्जॉर्ब होती है उसे आप बोला करते हैं एंथैल्पी या फिर हीट ऑफ रिएक्शन। ऐसी रिएक्शन जिनमें हीट इवॉल्व होती है उन्हें एक्सोथर्मिक कहा जाता है, उनका डेल्टा एच नेगेटिव होता है, और ऐसी रिएक्शन जिनमें हीट एब्जॉर्ब होती है उनका डेल्टा एच पॉजिटिव होता है, ये हम जानते हैं। ठीक है, अब हम लोग बात कर रहे हैं बच्चों पहली type of heat of reaction के बारे में, जिसमें हम बोल सकते हैं Enthalpy Of Formation, निर्माण की ऊष्मा, संभवन की ऊष्मा। ये क्या होती है बच्चों, इसे हम Enthalpy Of Formation बोलें या फिर हीट ऑफ फॉर्मेशन बोलें। हीट ऑफ फॉर्मेशन क्या होती है बच्चों, जब कभी किसी केमिकल कंपाउंड के एक मोल को हम बनाते हैं, जब कभी किसी केमिकल कंपाउंड के एक मोल को बनाते हैं उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से, उसके घटक तत्वों से, और जो जो कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट है they should be existing in their fundamental state. Fundamental मतलब क्या, उनकी जो नेचुरल state होती है, उनकी जो मौलिक अवस्था होती है, है ना। जब कभी किसी केमिकल कंपाउंड के एक मोल का मैं फॉर्मेशन करता हूं उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से, and those constituent element should be existing in their fundamental state या नेचुरल state. नेचुरल state या फंडामेंटल state से मतलब क्या होता है बच्चों, वो state जिसमें एलिमेंट अमूमन मिला करता है, जिसमें अगर हम देखें तो वो नेचर में पाया जाता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे अगर ऑक्सीजन की फंडामेंटल state बोलें तो वो O2 होती है। ऑक्सीजन नॉर्मली किस फॉर्म में मिलता है, O2 की फॉर्म में, और O2 भी कौन सा, गैसियस फॉर्म में, है ना। O2 भाई as such oxygen atomic form में भी मिल सकता है, नेटिव फॉर्म में हम बोला करते हैं, या फिर नेसेंट एलिमेंट जो होता है ना, ऑक्सीजन एटॉमिक फॉर्म में होता है, पर ऑक्सीजन नेसेंट फॉर्म में या एटॉमिक फॉर्म में काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ये तो आप जानते हैं। तो नॉर्मली जो ऑक्सीजन मिला करता है बच्चों वो O2 की फॉर्म में मिला करता है, और O2 भी कैसा, गैसियस फॉर्म में। इसी तरीके से अगर कोई मुझसे बोलता है हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन की फंडामेंटल state क्या है, H2। Hydrogen की फंडामेंटल state है बच्चों H2 and H2 भी कौन सी फॉर्म में, गैसियस फॉर्म में। इसी प्रकार से अगर कभी कोई बोले कि सोडियम, तो सोडियम की फंडामेंटल state क्या होती है बच्चों, Na, Na, और Na कौन सी फॉर्म में, सॉलिड फॉर्म में। इसी प्रकार से अगर हमसे कोई बोलता है कि आ, कार्बन, तो कार्बन की फंडामेंटल state कौन सी होती है बच्चों, कार्बन आपको पता है कार्बन का एलोट्रोप्स जो होते हैं वो होता है डायमंड होता है, ग्रेफाइट होता है, फ्लोरीन होता है, है ना। ग्रेफाइट काफ़ी ज़्यादा थर्मोडायनामिक स्टे, स्टेबल भी होता है। सो कार्बन की जो फंडामेंटल state होती है बच्चों वो कौन सी होती है, वो कार्बन ग्रेफाइट फॉर्म में। यहाँ पर कैपिटल जी का मतलब गैसियस मत समझिएगा, here capital G means graphite. यहाँ पर स्मॉल जी अगर लिखा करते हैं तो वो गैसियस होता है। तो अगर कभी कोई एलिमेंट बच्चों उसकी फंडामेंटल state में है, है ना, तो आप फंडामेंटल state से उसको बना रहे हैं। मैं यहाँ पर कार्बन के बारे में बात रहा था, देखिए कार्बन की फंडामेंटल state ग्रेफाइट क्यों मानी गई, कार्बन डायमंड के रूप में भी पाया जाता है, पर हम चाहे जहां अगर देखें तो क्या वो डायमंड के रूप में मिलता है, नहीं, वो तो ग्रेफाइट के रूप में मिलता है। डायमंड के रूप में मिलता है पर बहुत कम मात्रा में मिलता है, तभी तो उसकी कीमत है। अगर ग्रेफ डायमंड चाहे जहाँ हमको पड़ा हुआ मिलता तो फिर डायमंड डायमंड नहीं रहता। डायमंड इसलिए डायमंड है क्योंकि वो बहुत कम मिलता है। देखिए जो बहुत कम मिलता है ये तो प्रकृति का नियम है कि उसकी कीमत ज़्यादा होती है। गोल्ड है, सिल्वर है, वो बहुत कम मिलते हैं, इसीलिए वो नोबल, इसीलिए वो महंगे हैं। अगर वो भी आयरन के जैसे ही मिल जाते कि हमने ज़मीन खोदी और आयरन निकल जा, आयरन जैसा निकलता है वैसे निकल जाते, तो फिर सो, सो, सिल्वर की या गोल्ड की कॉस्ट भी वैसी हो जाती।
सिल्वर और जो गोल्ड है बच्चों वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली क्यों है? क्योंकि वो बहुत कम मिलते हैं। लाइकवाइज डायमंड भी। तो अगर डायमंड कार्बन की फंडामेंटल state नहीं कही जा सकती, क्योंकि डायमंड के रूप में वो चाहे जहां यत्र तत्र हमें नहीं मिलता, वो हमें बड़ी रेयर मात्रा में मिला करता है। तो कार्बन की जो मोस्ट, अ, एग्जिस्टिंग फॉर्म होती है बच्चों वो कौन सी है? ग्रेफाइट। ठीक है, अभी हम बात कर रहे हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के बारे में या हीट ऑफ फॉर्मेशन के बारे में। जब कभी किसी केमिकल कंपाउंड का एक मोल, जब कभी कम, किसी केमिकल कंपाउंड के एक मोल को बच्चों मैं उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाता हूं, and those constituent element should be existing in their fundamental state. And what is meant by fundamental state? Fundamental state or the natural state is that state in which normally an element exists. Like oxygen exists in form of O2 in gas form, sorry, hydrogen exists in form of S2 in gaseous form. Likewise, I've written these elements. Likewise, if you talk about sulfur, sulfur also exists in solid form. So these are the fundamental state. Okay, तो इन केस में बच्चों क्या होता है, जितनी हीट इवॉल्व होती है या एब्जॉर्ब होती है उस हीट को हम क्या बोला करते हैं बच्चों? एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। उसे हम बोला करते हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, यानी कि निर्माण की उष्मा। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें, हाँ, यदि सपोज कीजिए कि मैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में बोलता हूँ, तो कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में अगर मैं बोलता हूँ तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड का मैं एक मोल बनाता हूँ। अब कार्बन डाइऑक्साइड के कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट कौन है? उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट है बच्चों कार्बन, है ना। कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट कौन कौन से उसके? एक तो कार्बन है और ऑक्सीजन है। ये लीजिए साहब, अभी कार्बन की फंडामेंटल state देखी जाए तो वो कौन सी है? ग्रेफाइट है। ऑक्सीजन की फंडामेंटल state देखी जाए तो वो कौन सी है? गैसियस है। सो ये carbon and oxygen have reacted together to make CO2। अब इस केस में जितनी हीट रिलीज होगी बच्चों, इस केस में जितनी हीट रिलीज होगी उस हीट को हम बोलेंगे हीट ऑफ फॉर्मेशन। उस हीट को आप क्या बोलेंगे? हीट ऑफ फॉर्मेशन या फिर heat of, uh, enthalpy of formation, जिसे हम, इसे हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों? इसे हम रिप्रेजेंट करते होते हैं डेल्टा एच एफ से। ठीक है, तो जब कभी किसी केमिकल कंपाउंड के एक मोल को आप बना रहे हैं, कितने मोल बनना चाहिए? यहां पर ध्यान दे लीजिए, एक मोल बनना चाहिए। ओके, जैसे एग्जांपल के तौर पर हम लेते हैं H two S O four. H two S O four को मैंने सपोज कीजिए लिक्विड फॉर्म में बनाया, मैंने उसे द्रव रूप में बनाया। तो एच टू एस ओ फोर के जो कॉन्स्टिट्यूट एलिमेंट है वो कौन कौन से बच्चों? एच टू एस ओ फोर के कॉन्स्टिट्यूट एलिमेंट है हाइड्रोजन, देखिए, फिर कौन है? सल्फर जो कि सॉलिड फॉर्म में, फिर कौन है? ऑक्सीजन। अच्छा, यहाँ पर ऑक्सीजन के एटम कितने हैं? चार। अगर चार एटम है तो मोल कितने होंगे बच्चों? मोल होंगे इसके दो। ठीक है, you have made one mole of H two S O four. आपने सल्फ्यूरिक अम्ल का एक मोल बनाया और एच टू एस ओ फोर के जो कॉन्स्टिट्यूट एलिमेंट थे वो कौन कौन से थे? वो हाइड्रोजन था, वो सल्फर था और ऑक्सीजन था। तो इस केस में जितनी हीट इवॉल्व होगी बच्चों, how much heat is evolve during this process is known as enthalpy of formation या फिर हीट ऑफ फॉर्मेशन। तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन या हीट ऑफ फॉर्मेशन से मतलब क्या होता है? जब कभी किसी केमिकल कंपाउंड के एक मोल को उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाते हैं तो how much heat is evolve और एब्जॉर्ब्ड, उसे हम बोला करते हैं क्या, हीट ऑफ फॉर्मेशन। ओके, अब जैसे हमने यहाँ पर ये केस देखा, हमने जैसे ये केस देखा, let me take another example. मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ उसके लिए। सपोज कीजिए हम लोग बात करते हैं मीथेन के बारे में, ठीक है, मीथेन के बारे में। तो अब मीथेन जैसे मार्श गैस भी कहा जाता है, आप जानते होंगे। सो मीथेन के कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट कौन है बच्चों? मीथेन के जो कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट है वो कार्बन, और कार्बन कौन सी फॉर्म में होता है? ग्रेफाइट फॉर्म में होता है, है ना। फंडामेंटल state अगर देखी जाए, असल डायमंड भी होता है, पर मैं फिर बोल रहा हूँ डायमंड फंडामेंटल state नहीं कही जा सकती, ठीक है। और अगर हाइड्रोजन देखा जाए तो हाइड्रोजन के कितने मॉलिक्यूल लगेंगे बच्चों? दो मॉलिक्यूल, क्योंकि एटम कितने लग रहे हैं? एटम यहाँ पर लग रहे हैं चार, तो मोल्स जो लगेंगे बच्चों वो लगेंगे दो। और इस केस में जितनी हीट इवॉल्व होगी या फिर एब्जॉर्ब होगी, उस हीट को हम बोलेंगे हीट ऑफ फॉर्मेशन या फिर enthalpy of formation. Again I am telling you, देखिए आपने बनाने कितने मोल हैं? एक मोल। कितने मोल बनाने? एक मोल। कितने मोल बनाने? एक मोल। यहाँ पर एक मोल बनाने, यहाँ पर ध्यान दे लीजिए, यहाँ पर कितने मोल होंगे वो तो ऑब्वियसली रिएक्शन को बैलेंस करने के आधार पर आएंगे। जैसे यहाँ पर एक मोल बनाने के लिए हाइड्रोजन का एक मोल लगा, सल्फर का भी एक लगा, लेकिन ऑक्सीजन के दो मोल लगे। वैसे ही अगर मैं सी एच फोर के बारे में बोलूँ तो कार्बन का एक मोल लगा लेकिन हाइड्रोजन के दो मोल लगे। सो उससे कोई कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है बच्चों कि हमको वहाँ पर कितने मोल लगेंगे, हमें इधर एक मोल बनाने का है। सिंपल सी बात, we have to make one mole of this compound. It is, it is irrelevant कि यहाँ कितने मोल लग रहे हैं। नेचुरल सी बात है, रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए जितने मोल लगना चाहिए उतने लगेंगे। And what amount of heat is evolved और absorbed is known as heat of formation. इसे हम बोलेंगे निर्माण की उष्मा या फिर संभवन की उष्मा बच्चों, ठीक है। सो ये हमने बात करी। अब यहाँ पर मैं जरा एक एक करके कुछ आपको काम की बातें बताता हूँ। जैसे देखिए, अगर यहाँ पर अगर हम मान लीजिए ये करते हैं अमोनिया का फॉर्मेशन करते हैं, हम अमोनिया का फॉर्मेशन करते हैं, हमने सपोज कीजिए अमोनो, अमोनिया का फॉर्मेशन करा और हमने बनाया उसको। अब अमोनिया में उसके जो कॉन्स्टिट्यूट एलिमेंट हैं वो कौन कौन से हैं? इसके जो कॉन्स्टिट्यूट एलिमेंट है बच्चों वो है नाइट्रोजन, ओके, वो है नाइट्रोजन, और कौन कौन है? और है हाइड्रोजन, ठीक है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये देखिए, you have made ammonia and what are its constituent element? Its constituent elements are nitrogen and hydrogen. इसके जो घटक तत्व हैं बच्चों वो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है। इस केस में जो हीट आ रही है बच्चों, इस केस में जो हीट आ रही है ध्यान दीजिएगा, this heat is not equal to heat of formation. ये हीट हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि आपने अमोनिया बनाया, कॉन्स्टिट्यूट एलिमेंट से बनाया, इसमें कोई संशय संदेह नहीं है, लेकिन आपने कितने मोल बनाए? दो मोल बनाए। और मैंने क्या बोला, कितने मोल बनाने का? एक मोल। मैंने ये बोला आपसे बच्चों कि एक मोल बनाने का, इधर मेरे को मतलब नहीं है कि इधर कितने मोल होंगे, वो रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए जो भी आपको लगेंगे उतने लिखेंगे आप। तो ये ध्यान दे लीजिए, हमने दो मोल बनाए हैं, जबकि हमको ईमानदारी से कितने मोल बनाने थे? एक मोल बनाने थे। हाँ, तो अब अगर मैं बोल सकता हूँ कि दो मोल बनाने के लिए जितनी लगेगी, अगर मैं उसको दो से डिवाइड कर दूंगा तो नेचुरली वो एक मोल के लिए आ जाएगी और वो क्या हो जाएगी बच्चों, हीट ऑफ फॉर्मेशन, है ना। अभी आपके पास में क्या आई थी, दो मोल के लिए आई थी डेल्टा एच, दो मोल के लिए आई थी डेल्टा एच, तो एक मोल के लिए कितनी आएगी, अगर दो मोल के लिए थी डेल्टा एच तो एक मोल के लिए हो जाएगी delta H by two, and that heat you will call as heat of formation. तो एक मोल बनाने के लिए, एक मोल बनाने के लिए जितनी हीट लगती होती है बच्चों, उससे हम बोला करते हैं हीट ऑफ फॉर्मेशन, निर्माण की ऊष्मा या फिर संभवन की ऊष्मा, जिसे हम कुछ इस प्रकार से लिख रहे हैं। एक और केस ले लेते हैं। अभी सपोज कीजिए कि मैं कार्बन डाइऑक्साइड को बनाता हूँ, सपोज कीजिए कि मैंने कार्बन डाइऑक्साइड को बनाया बच्चों, ओके, और मैंने उसे बनाया किससे, उसे मैंने बनाया कार्बन मोनोऑक्साइड और ऑक्सीजन से। यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब इस केस में क्या होगा, you have made one mole of carbon dioxide using carbon monoxide and oxygen. अब इस केस में जो हीट आएगी बच्चों, क्या ये हीट हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल होगी? आप सोच सकते हैं, दिमाग लगा सकते हैं, क्या ये हीट हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल होगी? तो फिर वही जवाब मिलेगा बच्चों, this heat is not equal to heat of formation. ये हीट हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल नहीं है। क्यों नहीं है? उसके पीछे भी साधारण सा उत्तर यह है बच्चों कि आपने एक मोल बनाया, देखिए यहां तो एक मोल नहीं बनाया था, ये वांदा हो गया था, यहां आपने बनाया एक मोल है, लेकिन आपने उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट नहीं लिए। भाई कार्बन डाइऑक्साइड के कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट कौन है? कार्बन और ऑक्सीजन। कार्बन डाइऑक्साइड के कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट है बच्चों कार्बन और ऑक्सीजन, और मैंने यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन को चूंकि नहीं लिया, I have not taken carbon and oxygen, इसीलिए मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ जो हीट आएगी वो हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल नहीं होगी। वो हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल तब कही जा सकती थी जब आप एक मोल बनाते, बिल्कुल बनाया, लेकिन कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट नहीं लिए, इसीलिए बच्चों ठीक है। ठीक इसी प्रकार से यदि मैं बात करता हूँ, सपोज कीजिए कि मैं सी टू एच फोर बनाता हूँ, इथीन, इथीन या इथाइलीन इसे कहा जाता है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप लोगों ने जूनियर क्लास में पढ़ा होगा, आगे चल के हम फिर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर जो सी टू एच फोर बना बच्चों, यदि मान लीजिए कि कुछ मैं ऐसा केस लेता हूँ, यदि मैं, यदि मैं कुछ ऐसा केस लेता हूँ, ये लीजिए साहब, इस केस में, इस केस में जो हीट आएगी वो हीट बच्चों हीट ऑफ फॉर्मेशन के क्या इक्वल होगी? यहाँ पर देखिए, अगर आपने ये वाली रिएक्शन कराई तो क्या ये हीट हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल होगी? तो फिर वही जवाब मिलेगा बच्चों, ये हीट हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि आपने बकायदा एक मोल बनाया, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं, कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट भी लिए, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं, किंतु क्या आपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट को उनकी फंडामेंटल state में लिया? भाई आपने यहाँ तो फंडामेंटल state ली, लेकिन यहाँ फंडामेंटल state नहीं ली। हाइड्रोजन की फंडामेंटल state एच टू होती है, वो तो ठीक था, और लेकिन कार्बन की फंडामेंटल state जो होती है बच्चों वो ग्रेफाइट होती है, और आपने डायमंड ले लिया। ऐसे ही आपके पास में कम था और आपने यूज कर दिया, लेकिन ये जो हीट होगी बच्चों ये हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? उसके पीछे सीधा सिंपल सा रीजन ये है बच्चों, आपने कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट को फंडामेंटल state में नहीं लिया। तो तीन बातें होना जरूरी है, एक मोल होना, उसके घटक तत्व होना, And they should be existing in fundamental state. तो इस केस में जितनी हीट इवॉल्व या एब्जॉर्ब होती है बच्चों, उससे हम बोला करते हैं हीट ऑफ फॉर्मेशन या फिर Enthalpy Of Formation, जिसे हम डेल्टा एच एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर दो बातें आप समझ लीजिएगा बच्चों, आ, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर दो बातें जरूर से काम की हैं। जो, आ, पहली बात तो ये कि ये जो हमने, अम, हीट ऑफ फॉर्मेशन उसे डेल्टा एच एफ से रिप्रेजेंट किया है, और अगर मान लीजिए ये फॉर्मेशन की प्रोसेस, अगर ये फॉर्मेशन की प्रोसेस बच्चों स्टैंडर्ड कंडीशंस में कराई जाए, यानी कि 298 केल्विन, 298 केल्विन यानी कि 25 डिग्री सेल्सियस, अगर ये फॉर्मेशन की प्रक्रिया 298 केल्विन यानी कि 25 डिग्री सेल्सियस और 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे कराई जाए, यानी कि स्टैंडर्ड कंडीशन में करवाई जाए, तो उस समय जो हीट ऑफ फॉर्मेशन आती है बच्चों उसे आप बोलते हैं स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन। और स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन जो होती है बच्चों, it is represented by delta H F naught. तो ये ध्यान देने वाली बात है, if formation process is allowed to take place in standard condition like 298 kelvin temperature and 1 atmospheric pressure, then what amount of heat is evolved is known as standard heat of formation और standard heat of, uh, enthalpy of formation, which we use to represent by delta H F naught. तो ये एक बात आपको ध्यान रखनी है। और इसके अलावा दूसरी एक और बात मैं बता दूं बच्चों, किसी भी एलिमेंट की, किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में, जैसे हाइड्रोजन की फंडामेंटल state ये है, ऑक्सीजन की ये है, सोडियम की ये, किसी भी एलिमेंट की बच्चों उसकी स्टैंडर्ड, उसकी जो फंडामेंटल state होगी, फंडामेंटल state में उसकी हीट ऑफ फॉर्मेशन जो होगी बच्चों वो जीरो ली जाएगी। वो कितनी लेके जा, ली जाती है, हमेशा वो जीरो ली जाती है। ओके, हम यहाँ पर लिख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट बात कि heat of formation of any element in its fundamental state is assigned as zero. देखो मैं एक बात तो आपको पहले ही बोल चुका हूं कि जो हीट ऑफ रिएक्शन होती है वो कभी भी आप कैलकुलेट नहीं कर सकते, या एंथैल्पी, सॉरी, किसी भी कंपाउंड की एंथैल्पी आप कैलकुलेट नहीं कर सकते, आप केवल एंथैल्पी में चेंज निकाल सकते हो। चेंज निकालने के लिए हम लोगों ने देखा था बॉम्ब कैलोरीमीटर का यूज करते हैं ना, लेकिन हम उसमें कभी चेंज नहीं निकाल, हम उसमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाल सकते। हम कभी ये बोलें कि फलाने कंपाउंड की इतनी एंथैल्पी है तो ये कहना गलत होगा। हम ये बोल सकते हैं कि उसकी एंथैल्पी इतनी बढ़ गई या इतनी घट गई, अर्थात उसमें इतना चेंज आ गया। Change can be calculated but absolute value can not be calculated. और हमने उसी को आसान बनाने के लिए क्या करा बच्चों, किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में जो हीट ऑफ फॉर्मेशन ली है वो कितनी ली है, वो जीरो ली है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा मैं एक और बात बता देता हूं आपको, इसके अलावा एक और बात मैं बता देता हूं बच्चों, यहाँ पर जैसे ये तो हमने देख ही लिया, और अ-, अगर जैसे सपोज कीजिए मैं आपको बताता हूं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, अभी कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड की हीट ऑफ फॉर्मेशन, जैसे एक उदाहरण लगभग लगभग मैं मोटा मोटा मान बता रहा हूं आपको, कार्बन डाइऑक्साइड की जो हीट ऑफ फॉर्मेशन है, आ, आ, अगर सपोज कीजिए वो nine, minus ninety six kilo calorie है, कितनी है वो, minus ninety six kilo calorie per mole. ए, अच्छा, यहाँ पर ये भी ध्यान दे लीजिएगा कि हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन, अ, यूनिट क्या होती है। हीट ऑफ फॉर्मेशन हो या एक्चुअली हीट ऑफ रिएक्शन हो, हीट ऑफ रिएक्शन को तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं इसमें बता दूं आपको कि कोई भी कोई भी रिएक्शन हो, हमेशा ध्यान रखिएगा कि हीट ऑफ फॉर्मेशन हो या हीट ऑफ कंबशन हो, कुल मिलाकर हीट ऑफ रिएक्शन हो, तो उसकी यूनिट जो होती है बच्चों, उसकी यूनिट होती है किलो कैलोरी पर मोल या फिर किलो जूल पर मोल। सिंपल सी बात है, आपको एनर्जी अपॉन मोल लिखना है। किलो कैलोरी पर मोल लिख दीजिए, किलो जूल पर मोल लिख दीजिए या किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर मोल लिख दीजिए। So these are various units of heat of formation और हीट ऑफ रिएक्शन। सिंपली कॉमनली अगर हम बोले तो हीट ऑफ रिएक्शन की ये सारी यूनिट्स आपके पास में। और मैं जो आपसे बता रहा था बच्चों कि किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में हीट ऑफ रिएक्शन कितनी, हीट ऑफ फॉर्मेशन कितनी दी जाती है, जीरो मानी गई है। अच्छा, अब हम बात करते हैं, जैसे अगर सपोज कीजिए कि कार्बन डाइऑक्साइड की हीट ऑफ फॉर्मेशन जो है बच्चों minus ninety six kilo calorie per mole है। मैंने एक रैंडमली अपने मर्जी से वैल्यू ली है। इसका मतलब यह है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल को उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाते हैं तो 96 किलो कैलोरी एनर्जी इवॉल्व होती है। माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, इवॉल्व हो रही है। और कितनी इवॉल्व हो रही है, 96 किलो कैलोरी हीट इवॉल्व हो रही है। जब आपने कार्बन डाइऑक्साइड का एक मोल बनाया तो आपको minus nine, ninety six kilo calorie heat evolve हुई। मतलब मैं यूं कह सकता हूं कि इसकी जो एनर्जी होगी बच्चों वो इनसे 96 किलो कैलोरी कम होगी। गौर कीजिएगा, हम जब ये बनाते हैं तो 96 किलो कैलोरी हीट इवॉल्व हो रही है, 96 किलो कैलोरी हीट इवॉल्व हो रही है। मतलब जैसे ये देखिए, ये कार्बन था और ये ऑक्सीजन था और ये आपके पास में कार्बन डाइऑक्साइड था। जब आपने इन दोनों को यूज करके ये बनाया तो 96 किलो कैलोरी हीट इवॉल्व हुई, 96 किलो कैलोरी हीट इवॉल्व हुई बच्चों। इसका तात्पर्य ये होगा कि इसकी एनर्जी इनके कंपेरिजन में 96 किलो कैलोरी कम है। इतनी एनर्जी इवॉल्व हो गई, एनर्जी इवॉल्व हो गई तो नेचुरल बात है बाद में एनर्जी कम बचेगी, है ना। तो इसकी जो है 96 किलो कैलोरी कम हो गई, कम है। और इसी चीज़ को हम एक और शब्दों में पुकारा करते हैं बच्चों, इसे हम बोला करते हैं इंट्रिंसिक एनर्जी। ध्यान दीजिएगा, इससे हम इंट्रिंसिक एनर्जी भी कहा करते हैं। सॉरी, इसे आप क्या नाम देंगे, इंट्रिंसिक एनर्जी। हम बोल सकते हैं यहाँ पर कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसकी इंट्रिंसिक एनर्जी कितनी बच्चों, 96 किलो कैलोरी। ये ध्यान दीजिएगा, जितनी हीट ऑफ फॉर्मेशन आती है उतनी ही इंट्रिंसिक एनर्जी ली जाती है। अगर हीट ऑफ फॉर्मेशन माइनस हंड्रेड आ जाती तो हम बोलते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो इंट्रिंसिक एनर्जी है वो कितनी है, 100 किलो कैलोरी। माइनस साइन तो सिर्फ एक, एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है कि एनर्जी इवॉल्व हो रही है, ठीक है। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ, देखिए मैंने एक ये, ये रिएक्शन कराई और सपोज कीजिए जो डेल्टा एच एफ आया वो माइनस छियानवे आया। भैया माइनस छियानवे का मतलब ये है कि 96 किलो कैलोरी हीट इवॉल्व हुई है, मतलब इसकी एनर्जी इन दोनों के कंपैरिजन में छियानवे किलो कैलोरी कम है। मतलब ये है बच्चों, इसका मतलब क्या होगा कि इस कार्बन डाइऑक्साइड की जो इंट्रिंसिक एनर्जी है वो कितनी होगी, 96 किलो कैलोरी। तो मैं एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं, कभी भी किसी कंपाउंड का एक मोल आप जब उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाते हैं तो जितनी एनर्जी इवॉल्व या एब्जॉर्ब होती है बच्चों उसे हम बोला करते हैं हीट ऑफ फॉर्मेशन, जो कि उसकी यूनिट किलो कैलोरी पर मोल या किलो जूल पर मोल होती है। और ये तीन बातें ध्यान रखना है, वन मोल होना, फंडामेंटल state होना और कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाना। उसके तीन उदाहरण बताए मैंने जिन केसेस में वो हीट ऑफ फॉर्मेशन के इक्वल नहीं थी।
अगर ये फॉर्मेशन की प्रोसेस स्टैंडर्ड कंडीशन में कराई जा रही है तो उसे आप बोलते हैं स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन, जिसे डेल्टा एच एफ नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। और किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में heat of formation has been assigned as zero, और जितनी हीट ऑफ फॉर्मेशन आती है बच्चों उतनी ही उसकी इंट्रिंसिक एनर्जी कहलाती है। अंतर सिर्फ इतना होगा कि ये अगर सपोज कीजिए माइनस है तो ये वाली जो एनर्जी हो जाएगी वो प्लस हो जाएगी, और अगर ये वाली एनर्जी प्लस है बच्चों तो फिर ये वाली एनर्जी जो इंट्रिंसिक एनर्जी जो है वो माइनस हो जाएगी। अगर हीट ऑफ फॉर्मेशन नेगेटिव है तो इंट्रिंसिक एनर्जी पॉजिटिव, और अगर हीट ऑफ फॉर्मेशन पॉजिटिव है तो फिर उस केस में जो इंट्रिंसिक एनर्जी होगी बच्चों वो नेगेटिव होगी। एक और बात मैं आपको बता दूं, देखिए जो फॉर्मेशन की प्रोसेस होती है वो एक्सोथर्मिक भी हो सकती है और वो एंडोथर्मिक भी हो सकती है। और ऐसा कंपाउंड बच्चों जिसकी डेल्टा एच एफ, जिसकी डेल्टा एच एफ नेगेटिव है, मतलब अगर वो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, अगर डेल्टा एच नेगेटिव है मतलब वो एक्सोथर्मिक है, तो ऐसे जो कंपाउंड होते हैं बच्चों उन्हें हम बोला करते हैं एक्सोथर्मिक कंपाउंड्स। ऐसे कंपाउंड्स को हम क्या बोला करते हैं, एक्सोथर्मिक कंपाउंड। एक्सोथर्मिक कंपाउंड्स को क्या बोल सकते हैं हम लोग कि ऐसे कंपाउंड जिनके फॉर्मेशन के दौरान हीट इवॉल्व होती है, या यूँ कहा जाए कि जिनका डेल्टा एच एफ नेगेटिव है, जिनका डेल्टा एच एफ नेगेटिव है अर्थात कि जिनके बनने के दौरान हीट इवॉल्व होती है, उन्हें हम बोलेंगे एक्सोथर्मिक कंपाउंड। और ऐसे कंपाउंड बच्चों जिनके बनने के दौरान हीट एब्जॉर्ब होती है अर्थात जिनका हीट ऑफ फॉर्मेशन पॉजिटिव है, ऐसे कंपाउंड्स को हम नाम दिया करते हैं बच्चों क्या, endothermic compound. We use to call them endothermic compound. तो एंडोथर्मिक कंपाउंड वो होते हैं जिनकी हीट ऑफ फॉर्मेशन पॉजिटिव है, और, और एक्सोथर्मिक कंपाउंड वो होते हैं बच्चों जिनका, जिनकी हीट ऑफ फॉर्मेशन निगेटिव है। इस रिएक्शन की बच्चों हमसे एंथैल्पी पूछी है और यहाँ पर मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, इन तीनों की बच्चों हीट ऑफ फॉर्मेशन आपको दे रखी है। और किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी क्या होती है आप जानते हैं बच्चों, किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी होती है heat of formation of products minus heat of formation of reactant, उत्पादों के संभवन की ऊष्मा माइनस अभिकारकों के संभवन की ऊष्मा। अब यहाँ पर देखिए बच्चों प्रोडक्ट्स में कौन है, प्रोडक्ट में कार्बन डाइऑक्साइड है और कार्बन डाइऑक्साइड की कितनी दे रखी है बच्चों, minus three ninety three point five. भाई कार्बन डाइऑक्साइड की इतनी है बच्चों। और फिर बारी आती है वाटर की, और वाटर की है बच्चों minus two eighty six point two, water की है बच्चों minus two eighty six point two. ये लीजिए साहब, भाई कार्बन डाइऑक्साइड की इतनी है, वाटर की बच्चों इतनी है, और यहाँ पर दो वाटर के मॉलिक्यूल हैं इसलिए मैं ऐसा कुछ करूँगा, माइनस बच्चों माइनस मीथेन, मीथेन की कितनी है बच्चों एज अ, हम देखें तो मीथेन की है बच्चों माइनस सेवेंटी फोर पॉइंट एट।
मीथेन की है बच्चों minus seventy four point eight as you can see. और जहां तक बात है बच्चों ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की हमको नहीं दे रखी है किसी भी एलिमेंट की, कोई भी एलिमेंट हो बच्चों, फिर वो oxygen, O two, nitrogen, N two, carbon, C, किसी भी एलिमेंट की बच्चों उसकी फंडामेंटल state में, किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में जो हीट ऑफ फॉर्मेशन होती है बच्चों वो जीरो होती है। ध्यान दीजिए, किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में जो हीट ऑफ, जैसे ऑक्सीजन की फंडामेंटल state O two है, नाइट्रोजन की एन टू है, क्लोरीन की सी एल टू है, किसी भी एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में जो हीट ऑफ फॉर्मेशन होगी बच्चों वो जीरो होगी। अभी प्रोडक्ट्स की देखिए साहब, तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की इतनी है, आ, वाटर की इतनी है, तो ये तो कंपाउंड थे, लेकिन ये एलिमेंट था और एलिमेंट की उसकी फंडामेंटल state में होती है बच्चों जीरो। आप ये सॉल्व करके देखिए, you will find, uh, this is minus eight ninety one point nine और आंसर जो आएगा बच्चों वो, uh, किलो जूल्स में आएगा, क्योंकि यहाँ पर जितनी भी आपको दे रखी है बच्चों वो सारी किलो जूल्स में है। अमोनियम नाइट्रेट N H four N O three जो कि सॉलिड फॉर्म में था, जब उसे गर्म किया गया बच्चों तो एन टू ओ और वाटर बनता है। ये आपको भविष्य के लिए स्मरण भी रखना चाहिए। और आपसे बच्चों, अ, डेल्टा एच और डेल्टा ई की वैल्यू कैलकुलेट करने को कहा गया है, जबकि अमोनियम नाइट्रेट, एन टू ओ और वाटर इन तीनों की बच्चों आपको हीट ऑफ फॉर्मेशन दे रखी है। Molar heat of formation, molar heat of formation मतलब पर मोल, एक मोल को बनाने के लिए हीट ऑफ फॉर्मेशन आपको पर मोल दे रखी है बच्चों। ऐसा उन्होंने यूनिट में पर मोल कहीं नहीं बोला, लेकिन बोला है मोलर, मतलब एक मोल के लिए, इसीलिए मैंने यहाँ पर पर मोल पर मोल पर मोल लिख दिया है। अब इस रिएक्शन का डेल्टा एच अगर हम निकालें तो बच्चों कैसे निकालेंगे? किसी भी रिएक्शन का डेल्टा एच क्या होता है बच्चों? डेल्टा एच होता है heat of formation of products minus heat of formation of reactants. अभी प्रोडक्ट में कौन कौन है बच्चों? प्रोडक्ट में है एन टू ओ और वाटर। एन टू ओ की कितनी है साहब? एन टू ओ की देखिए तो 81.46 भाई प्रोडक्ट्स में, अ, एन टू ओ है उसकी 81.46 प्लस वाटर, वाटर की कितनी है बच्चों? वाटर की है minus two eighty five, minus two eighty five point seven eight. ये लीजिए साहब, I repeat बच्चों, प्रोडक्ट्स में एन टू ओ है, एन टू ओ का एक मोल था इसलिए एज इट इज लिखा, फिर वाटर के दो मोल थे इसलिए ये लिखा बच्चों, और फिर बारी आती है रिएक्टेंट की N H four N O three, और N H four N O three की बच्चों minus three sixty seven, minus three sixty seven point five. भाई प्रोडक्ट्स में आपके पास में ये थे और यहाँ पर ये, और कंफ्यूज मत होइएगा साहब कि ये सॉलिड है इसलिए हम इसको नहीं लिखें। सॉलिड है तो आप उसके नंबर ऑफ मोल्स को काउंट नहीं करते जब आप डेल्टा एन निकालते हो, पर इसका मतलब ये नहीं कि साहब ये सॉलिड है तो सर इसको नहीं लिखेंगे, क्योंकि कुछ लोगों को कंफ्यूजन आता है ये।
तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए बच्चों। इसको सॉल्व कर लेने के बाद में जो डेल्टा एच आ रहा है बच्चों वो आ रहा है minus one twenty two point five six, minus one twenty two point five six. Verify कर लीजिएगा, हो सकता है भैया मैं गलत भी कर दूं। एनीवेज, तो ये तो आपके पास में क्या आ गया बच्चों, delta H minus one two two point five six kilo joule. अभी साथ में बच्चों डेल्टा ई निकालना है, और डेल्टा ई निकालने के लिए आप डेल्टा एन निकालेंगे, which is equal to number of moles of products minus number of moles of reactant. और प्रोडक्ट में बच्चों यहाँ पर एन टू ओ है, और एन टू ओ और वाटर, वाटर के तो चलिए साहब जीरो मोल, क्यों? क्योंकि वाटर यहाँ पर लिक्विड state में लिया गया है, वाटर यहाँ पर लिक्विड state में लिया गया है। और फिर रिएक्टेंट, तो रिएक्टेंट में बच्चों सॉलिड, और सॉलिड के कितने मोल हैं? जीरो। भाई प्रोडक्ट के वन प्लस जीरो, रिएक्टेंट में ये जीरो, और इस तरीके से बच्चों ये डेल्टा एन आ गया। डेल्टा एन की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों? वन। अब डेल्टा एन आपके पास में वन आ चुका है, तो अब आप क्या करेंगे, now you do one thing बच्चों, अब आपको डेल्टा ई निकालना है, तो डेल्टा एच बराबर delta E plus delta N into R T. Delta N निकालते समय ऑफकोर्स हम लोग केवल गैस को काउंट करते हैं, लेकिन यहाँ पर तो लिक्विड हो या कुछ भी हो आपको सभी को लिखना है बच्चों। एनीवेज, सो डेल्टा ई की वैल्यू जो आएगी बच्चों that would be equals to delta H minus delta N into R T. और डेल्टा एच की वैल्यू कितनी आ चुकी है बच्चों, डेल्टा एच की वैल्यू आ चुकी है minus one twenty two point five six minus delta N कितना है बच्चों, डेल्टा एन की वैल्यू वन है, और आर की वैल्यू बच्चों जूल्स में एट पॉइंट थ्री है, एट पॉइंट थ्री। और टेम्परेचर जैसा कि आप देख रहे हैं बच्चों ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस है, तो उससे आपको केल्विन में चेंज करना पड़ेगा, और केल्विन में चेंज करने के लिए बच्चों आप उसमें twenty seven, two seventy three add कर देंगे। और ध्यान दीजिए बच्चों, this is in kilo joules, ये किलो जूल्स में है और ये जूल्स में है, इसीलिए हम क्या करेंगे बच्चों, इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे to convert joule into kilo joule. या तो आप दोनों को जूल में करिए, दोनों को किलो जूल में करिए। तो मैंने थाउजेंड से डिवाइड कर दिया बच्चों, मैं सॉल्व करके देखता हूँ तो ये आएगा बच्चों minus one twenty two point zero five seven, minus one double two, one double two, one two five, sorry, one two five, one two five. मैं पहले से कैलकुलेशन कर चुका हूं बच्चों, इसलिए मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं, आप वेरीफाई कर लीजिएगा कि मेरा आंसर सही है या गलत है। अमोनियम नाइट्रेट को गर्म करने पर एन टू ओ और वाटर बनता है बच्चों, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। इसी प्रकार से यदि आप N H four N O two ammonium nitrite को गर्म करते हैं बच्चों, तो this is a method by which you can prepare nitrogen. ये नाइट्रोजन के प्रिपरेशन की एक मेथड है बच्चों। अमोनियम नाइट्राइट को गर्म करो तो एन टू बनता है, जबकि अमोनियम नाइट्रेट को गर्म करो तो एन टू ओ बनता है। आप इस तरह से याद रखेंगे तो दोनों रिएक्शन भी आपको याद हो जाएंगे और दोनों में डिफरेंस भी आपको याद हो जाएगा।